चलिए आज हम बनाएँगे बाज़ार से भी टेस्टी paneer tikka. Paneer tikka आप बहुत बार बनाकर खाए होंगे, पर क्या मेरी तरीके से इस तरह बनाकर खाए हैं? नहीं खाए हैं तो वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। येलो कलर, हरा कलर, रेड कलर शिमला मिर्च ले ली हूँ। इस तरह मैं बड़े बड़े पीस में कट कर ली हूँ। एक प्याज है, प्याज को मैं इस तरह बड़े पीस में कट कर ली हूँ। अच्छे से सब्जी को धुल के साफ़ कर ली हूँ। 200 ग्राम यहाँ पर मैं paneer ले ली हूँ। तो paneer को हम कवर में से निकाल लेते हैं। paneer हम सारा यूज नहीं करेंगे, थोड़ा सा paneer हम कट करके निकाल के साइड में रख देते हैं। आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या मेरे तरीके से इस तरह paneer tikka बनाकर खाए हैं, ज़रूर कमेंट करिएगा। थोड़ा सा paneer मैं साइड में रख दी हूँ, बाकी paneer को मैं इस तरह छोटे छोटे पीस में कट कर ली हूँ। ये देखिए, अब इसका हम मसाला बनाएंगे। मसाला बनाने के लिए यहाँ पे एक कप में दो छोटे कप हम दही डाल देते हैं। ये नॉर्मल दही है, इसका दही का पानी मैं नहीं निकाली हूँ, बिल्कुल नॉर्मल दही है। दही में मसाला डालेंगे, दो चम्मच गरम मसाला, आधा भी चम्मच से भी कम है हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच कच्चे सरसों का तेल डाल देते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। सूखे लाल मिर्च है ये, तो इसे मैं दरदरा कूट ली हूँ, तो इसे भी एक चम्मच डाल देते हैं। एक चम्मच कस्तूरी मेथी हम क्रश करके डाल देते हैं। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। इन सभी मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। एक चम्मच इसमें हम कलर वाला लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं, अच्छे से फेंट लेते हैं। ये देखिए मसाला अच्छे से फेंट गया है और ये देखिए मसाला भी तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ये प्याज, शिमला मिर्च, ये सभी सब्जियां डाल देते हैं। और इसी के साथ में हम ये कटे हुए paneer डाल देते हैं। सभी सब्जियां और paneer को हम मसाले में अच्छे से फेंट लेते हैं ताकि मसाला अच्छे से लग जाए।
देखिए paneer और सब्ज़ी में मसाला अच्छे से लपेट उठा है। और दोस्तों मैं ये paneer और सब्जियाँ थोड़ा सा ज़्यादा ली हूँ क्योंकि मुझे एक ही सामान में दो रेसिपी बनाना है। तो देखिए अच्छे से मसाला लग गया है। तो यहाँ पे मैं दो से तीन काड़ी ले ली हूँ, छोटे बड़े ये तीन काड़ी है। और ये काड़ी दोस्तों मैं बता दूँ, जो हम बेकरी से वो गुलाब वाला बच्चों के लिए लालीपॉप लाते हैं ना, वही काड़ी है। तो ये काड़ी मैं अच्छे से धुल के साफ़ कर ली हूँ। तो अब हम इसी काड़ी में सबसे पहले हम paneer लगा देते हैं। ये देखिए बहुत आसानी से ये दोस्तों चला जाता है। तो paneer लगाने के बाद में हम प्याज लगाएंगे। ग्रीन कलर का हम ये शिमला मिर्च, येलो कलर का शिमला मिर्च, रेड कलर का शिमला मिर्च लगा देते हैं। फिर उसके बाद में हम ये paneer लगा देते हैं। इसी तरह हम सभी paneer को हम यानी सब्जियां को हम काड़ी में लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरह। तो यहाँ पे देखिए मैं paneer और सब्जी को अच्छे से काड़ी में लगा ली हूँ। तावा रख दी हूँ, हो गया है गरम। तो यहाँ पे मैं अमूल बटर ले ली हूँ, ये देखिए। अब इसमें हम एक पीस डाल देते हैं बटर। बटर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें हम पनीर टिक्के को डाल देते हैं, ये देखिए। तो तीनों काड़ी को मैं डाल दी हूँ। अब इतना ही बटर यूज करेंगे, अब हम अलग से और बटर नहीं यूज करेंगे। इसी बटर में हम उलट पलट के हम पनीर टिक्के को अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक सब्जियां नरम ना हो जाए और paneer भी पक ना जाए अच्छे से। तो ये देखिए दोस्तों, थोड़ी ही टाइम में कितना अच्छा कलर भी आ गया है, सभी सब्जियां भी पक गया है, paneer भी नरम हो गया है। तो इस तरह दोस्तों paneer tikka घर पर बनाकर खाएं, बहुत टेस्टी लगता है। तो चारों तरफ इसे मैं उलट पलट के अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। और दोस्तों तंदूरी टेस्ट देने के लिए यहाँ पे मैं गैस के ऊपर इस तरह इसे मैं सेक लेती हूँ, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए, तो इसे भी दोस्तों मैं अच्छे से तीनों काड़ी को सेक ली हूँ। और paneer का सब्जी का कलर देखिए दोस्तों, देखते ही मुंह में पानी आ जाता है, इतना ये टेस्टी बनता है। बच्चों के लिए यहाँ पे टमाटो केचप ले ली हूँ।
paneer tikka खाने के लिए यहाँ पे मैं स्पेशल चटनी भी बनाई हूँ। अगर इस चटनी की रेसिपी देखना है तो मेरे इसी चैनल पे अपलोड है, नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा। इस पनीर टिक्के के साथ में ये स्पेशल चटनी खाकर मज़ा आ जाता है। तो इस तरह बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं, घर पर बनाकर खाएं। चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें।